हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे YouTube channel cook at home पर। और आज की Recipe है Mint chutney है, जिसको कि हम Hari chutney भी बोलते हैं। दोस्तों, एक ऐसी chutney है जो कि कई तरीके से सर्व की जाती है। ये कबाब के साथ में, चाहे चाट के साथ में हो या पकौड़ों के साथ में, हर जगह सर्व की जाती है। तो दोस्तों, आज की जो वीडियो है काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप Restaurant style mint chutney किस तरह से अपने घर पे बना सकते हो और इन्जॉय कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं Mint chutney बनाना। तो इसके लिए देखते हैं सबसे पहले हमें क्या-क्या सामान की ज़रूरत है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर धनिया लेंगे। हमने यहाँ पर एक कप धनिया ले लिया है और धनिया को अच्छी तरह से हमने साफ़ करके दो से तीन बार पानी से धो देना है। उसके बाद हमने यहाँ पे पुदीना लिया है। पुदीना को भी हमने अच्छी तरह से साफ़ कर लेना है और उसके बाद उसको अच्छी तरह से कम से कम दो बार धो देना है। पुदीना दोस्तों जो लेंगे हम यहाँ पे धनिया का एक चौथाई लेंगे। उसके साथ ही हमने यहाँ पे दो से तीन हरी मिर्च ली है और एक टुकड़ा हमने अदरक का ले लिया है। साथ ही एक बाउल में हम दही लेंगे और उसके अलावा हम थोड़ा सा नींबू का रस लेंगे। साथ ही हम थोड़ा सा Ice cube लेंगे। आइस क्यूब्स के साथ में chutney पीसेंगे दोस्तों। chutney का कलर बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है, इसका जो हरा कलर है पूरी तरह से बना रहता है। उसके साथ ही हम यहाँ पे थोड़े मसाले लेंगे। हमने यहाँ पे नमक ले लिया है। इसके साथ ही हम लेंगे यहाँ पे Roasted jeera, साथ में लेंगे काला नमक और थोड़ा सा chaat masala. तो यहाँ पे हमने सारी चीज़ें तैयार कर लेनी है और उसके बाद हम chutney बनाना शुरू करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमने एक मिक्सी का जार ले लिया है और इसमें हम एक एक करके जो सारे सामान हमने लिया है उसको डालेंगे और chutney बनाएंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे धनिया लेंगे। धनिया को दोस्तों हमने यहाँ पे एक कप लिया है और धनिया को हमने अच्छी तरह से साफ़ करके धो लिया है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे पुदीना। पुदीना जो हम लेंगे यहाँ पे वो धनिया का एक चौथाई होना चाहिए और पुदीने के जो डंठल होंगे वो हमने यूज़ नहीं करने दोस्तों, हमने खाली पत्ते पत्ते यूज़ करने हैं। उसके बाद हम इसमें डालेंगे हरी मिर्च। एक से दो हमने हरी मिर्च डाल दी है और एक से दो छोटे छोटे टुकड़े हमने अदरक के डाल दिए हैं। पुदीना हम जब भी यूज़ करेंगे तो उसका जो डंठल होंगे उनका यूज़ नहीं करना है, क्योंकि उसके जो डंठल होते हैं वो हमारी chutney का कड़वा करते हैं। हमने केवल पत्ते यूज़ करने हैं। उसके बाद दोस्तों हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक। उसके बाद हमने एक चम्मच इसमें डाल दिया है Roasted jeera. साथ ही हम आधा चम्मच डालेंगे काला नमक और आधा चम्मच हम इसमें डाल देंगे chaat masala. मसाले आप अपने स्वाद के अनुसार भी इसमें डाल सकते हो दोस्तों। आपको अगर कम ज़्यादा लगती है तो आप उसको सेट कर सकते हो। उसके बाद हम इसमें कम से कम दो चम्मच हम नींबू का रस डालेंगे। नींबू के रस से हमारी जो chutney है बहुत अच्छी बनती है और उसका कलर ख़राब नहीं होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमने सब चीज़ें डाल दी हैं उसमें। उसके बाद हम इसमें चार से पाँच Ice cube डालेंगे। Ice cube डालने से दोस्तों हमारी जो chutney जब पिसती है तो उसका कलर बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है, क्योंकि उससे आइस के कारण जब मिक्सती है वो कभी गर्म नहीं होती है और उससे हमारा जो कलर ख़राब होने से बच जाता है। तो यहाँ पर हमने सारी चीज़ें रख दी है और उसके बाद हम chutney को पीस देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो हमने chutney को पीस लिया है। इसका हमने बिल्कुल फाइन पेस्ट बना देना है। यहाँ पे आप देख सकते हो हमने chutney का बिल्कुल फाइन पेस्ट तैयार कर लिया है और इसका जो कलर देख सकते हो आप दोस्तों बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुआ। एक बिल्कुल डार्क हरे कलर की chutney हमारी तैयार हो चुकी है। उसके बाद हम chutney को बाउल में निकाल देंगे और इसमें थोड़ा सीजनिंग सेट करेंगे। अगर आप इसकी सीजनिंग में लगता है आपको कि थोड़ा सा नमक कम है या chaat masala, तो हम उसको ऐड करके इसको बराबर कर देंगे। उसके बाद दोस्तों हम एक बाउल लेंगे और बाउल में हमने यहाँ दही लिया है और दही को हमने अच्छी तरह से फेंट देना है।
दही को हमने इस तरह से फेंटना है कि इसमें कहीं पर भी कोई लम्स ना रहे। और अच्छी तरह फेंटने के बाद दोस्तों हम chutney में थोड़ा सा दही मिलाएंगे। दही मिलाने से chutney का जो कलर है वो भी थोड़ा सा खिल जाता है और chutney का टेस्ट भी थोड़ा बढ़ जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों, हमने chutney में दो से तीन चम्मच दही मिलाना है और उसके बाद हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो हमने दही मिला दिया है। दोस्तों अगर आप इसको बिना दही के बनाना चाहते हो तो आप इसको बिना दही के भी बना सकते हो, तभी जो chutney बनती है वो काफ़ी अच्छी बनती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमने दही मिला दिया है और दही मिलाने के बाद हमारी जो Mint chutney है वो बनके तैयार हो चुकी है। इसका कलर आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा कलर आ चुका है, एक खिला हुआ सा कलर है और इस दही मिलाने से इसका जो टेस्ट है वो भी बढ़ जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों हमारी Mint chutney बनके तैयार हो चुकी है। एक बहुत ही शानदार chutney, इसकी जो Recipe है दोस्तों बहुत ही अच्छी है और बहुत ही आसान Recipe है। तो ये देखिए दोस्तों हमारी chutney बनके तैयार हो चुकी है। तो दोस्तों कैसे लगी आपको वीडियो? अगर आपको वीडियो पसंद आए तो कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे कि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों हमारी chutney बनके तैयार हो चुकी है। एक रेस्टोरेंट स्टाइल chutney बनके तैयार हो चुकी है। आप भी इस तरह से एक रेस्टोरेंट स्टाइल chutney अपने घर पर बना सकते हो और उसको एंजॉय कर सकते हो। तो दोस्तों आप इसको अपने घर पर बनाइए और एंजॉय करिए और कमेंट करके ज़रूर बताना कि कैसी बनी आपकी Mint chutney. तो ये देखिए हमारी Mint chutney बनके तैयार हो चुकी है। आप इसको कबाब हो या समोसे हो या पकौड़े हो या चाट हो, कहीं पर भी आप इसको यूज़ कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में।